जी हाँ दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सबका आपके अपने YouTube channel Viable Education Point पर। मित्रों, अभी हम लोग हिंदी की क्लास को पढ़ रहे हैं और हिंदी की क्लास में हमने सबसे पहले भाषा की उत्पत्ति के बारे में समझा, उसके साथ में फिर भाषा का विकास कैसे हुआ इस बात को भी समझा, उसके साथ में हमने अपभ्रंश के रूपों को भी देखा कि भाषा किस प्रकार से हिंद आपका संस्कृत से होती हुई आपका हिंदी तक आती है। तो पहले जैसे संस्कृत, संस्कृत के बाद आपका जो उसका विकास होता है तो वहाँ पर आपको मिल जाती है पाली भाषा, पाली के बाद में फिर आपकी प्राकृत और प्राकृत के बाद में आपका अपभ्रंश, और अपभ्रंश से फिर आपकी यहाँ पर क्या मिल जाती है, हिंदी मिलती है। और हमने ये भी समझा था कि आपके अपभ्रंश के रूप कौन-कौन से होते हैं, अपभ्रंश से फिर किन किन भाषाओं का जन्म होता है, हिंदी की उपभाषाएं कितनी होती हैं, हिंदी की बोलियां कितनी होती हैं। और साथ में हमने ये भी समझा था कि भाषा का भाषा के स्वरूप कितने प्रकार के होते हैं। इतनी बातें हम लोगों ने पिछले वीडियोस में से जान ली हैं। यदि इनमें से आपको कोई भी क्लास देखनी हो या आपने किसी भी क्लास को ना देखा हो तो आप निश्चित तौर पर जो है हमारे चैनल को सर्च करके और आप लोग जो वीडियो को वहाँ पर देख सकते हैं। और एक बात और बता दूं कि आपको एक वीडियो तो देखना बनता ही है, क्योंकि उससे प्रश्न बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं। वो कौन सा वीडियो है? वो है जिसमें से आपको अपभ्रंश तथा उससे उत्पन्न होने वाली आपकी बोलियों के बारे में दिया गया है, जिसमें आपका हिंदी की उपभाषा तथा हिंदी की बोलियों के बारे में से दिया गया है। उस वीडियो को तो आपको देखना ही है, जिसमें अपभ्रंश तथा उससे विकसित होने वाली भाषा, उसके साथ में हिंदी की उपभाषा प्लस हिंदी की बोलियां जिन वीडियो में दिया गया है उसको तो आपको देखना ही चाहिए, क्योंकि वहाँ से प्रश्न आपके बहुत ही ज़्यादा आते हैं। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि यदि आप लोग वीडियो को देखेंगे तो निश्चित रूप से आपको वो बातें वहाँ से याद हो जाएंगी। आइए हम आज हम लोग पढ़ने वाले हैं भाषा के रूप को। आज हम लोग दोस्तों पढ़ने वाले हैं भाषा के रूप को, कि भाषा के रूप क्या होते हैं। तो देखिए, मैंने आपको ये पहले ही बता दिया था कि जो स्वरूप होता है, स्वरूप आपका बदलता रहता है, लेकिन आपका जो रूप होता है तो आपका रूप हमेशा कैसा रहता है, निश्चित रहता है, ये आपका बदलता नहीं है। इस प्रकार से यदि हम लोग देखेंगे तो भाषा के आपको तीन रूप देखने के लिए मिल जाते हैं। कितने रूप दोस्तों? तो भाषा के आपको तीन रूप देखने के लिए मिल जाते हैं। एक तो होती है आपकी मौखिक भाषा, एक मित्रों आपकी होती है मौखिक भाषा। दूसरा इसका जो रूप आपको देखने को मिलता है वो आपका होता है लिखित भाषा, लिखित भाषा।
और तीसरा जो आपको इसका रूप देखने को मिलेगा तो वो मिल जाता मित्रों आपको जो है सांकेतिक भाषा, सांकेतिक भाषा। तीसरा जिसका आपको रूप देखने को मिलेगा तो वो मित्रों आपका कौन सा हो जाएगा? सांकेतिक भाषा। लेकिन मुख्य रूप से आपके भाषा के केवल आपके दो ही रूप होते हैं, एक तो मौखिक और एक आपका लिखित। ये आपका भाषा के मुख्य रूपों में से सम्मिलित नहीं होता है, लेकिन समझना हमारे लिए इसको भी जरूरी है। तो समझिए अब आपका कि आपका मौखिक भाषा क्या होती है। बिल्कुल सिंपल है। देखिए जैसा कि लिखे यहाँ पर मौखिक भाषा अर्थात जो हम लोग मुख से बोलते हैं, जो हम लोग मुख से बोलते हैं वही आपका रूप जो होता है तो कैसा हो जाता है? मौखिक भाषा हो जाता है। लिखित भाषा जो हम लोग लिख करके जब अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं तो वह जो आपका रूप हो जाता है तो वो आपका क्या होता है? लिखित भाषा। मान लीजिए जैसे यदि अभी आपको यदि पढ़ाया जाए और मैं जो बोल रहा हूँ तो वह आपकी भाषा का कौन सा रूप है? मौखिक भाषा। और यदि मैंने यहाँ पर कोई बात लिख दी तो वही आपका भाषा का कौन सा रूप हो जाएगा? तो लिखित भाषा का रूप हो जाएगा। और यदि जैसे ना बोला जाए ना लिखा जाए बल्कि संकेतों के माध्यम से यदि कहा जाए तो वो आपका सांकेतिक भाषा। लेकिन सांकेतिक भाषा का मतलब आपका हमेशा एक जैसा नहीं होता है। तो समझिए यहाँ पर पहले आपका मौखिक भाषा में आपको क्या समझना है। अब देखिए मौखिक भाषा का मतलब क्या है कि जब हम लोग मुख से बोलते हैं, क्या जब हम लोग किसी भी शब्द को या किसी भी वाक्य को मुख से बोलते हैं तो क्या हमको वहाँ पर उन शब्दों के चिन्ह के बारे में पता चल पाता है? नहीं पता चल पाता मित्रों, बिल्कुल भी नहीं पता चल पाता है। तो अब समझ लीजिए यहाँ पर कि मौखिक भाषा क्या होती है। बिल्कुल सिंपल शब्दों में समझना है कि भाषा का वह रूप, भाषा का वह रूप जिसका कोई निश्चित चिन्ह नहीं होता, भाषा का वह रूप जिसका आपका कोई निश्चित चिन्ह नहीं होता है, वही आपका यहाँ पर क्या हो जाता है, उसी को जो हम लोग वहाँ पर मौखिक भाषा कहते हैं। भाषा का वह रूप जिसका कोई निश्चित चिन्ह नहीं होता है, भाषा का वही रूप आपका क्या कहलाएगा, जो है मौखिक भाषा कहलाएगा। इस बात को आप लोग ध्यान में रखिएगा कि इसका कोई निश्चित चिन्ह नहीं होता है, पहली बात। दूसरी बात देखिए, जो आपके चिन्ह होते हैं, हाँ दूसरी बात यह है कि इसको हम लोग जो ध्वनि भी कहते हैं, भाषा के इस रूप को जो है क्या क्या कहेंगे भैया, तो भाषा के इस रूप को हम लोग जो है ध्वनि भी कहेंगे, क्योंकि ध्वनियों का चिन्ह नहीं देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपको दो बातें समझनी है कि मौखिक भाषा क्या होती है, भाषा का वह रूप जिसका कोई निश्चित चिन्ह नहीं होता है, पहली बात। दूसरी बात क्या समझनी है कि इसी को हम लोग यहाँ पर ध्वनि भी कहते हैं। और ध्वनियाँ आपकी जो होती हैं दोस्तों दो प्रकार की होती हैं, सार्थक ध्वनि और एक आपकी होती है निरर्थक ध्वनि।
सार्थक और एक आपकी कौन सी होती है? निरर्थक। ये आपकी दो ध्वनियों के प्रकार होते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैंने अभी देखिए मार्कर को बंद किया तो यहाँ से चट की आवाज़ आई। अब ये जो आपकी चट की आवाज़ है तो ये आपकी कैसी ध्वनि हो गई? ये आपकी निरर्थक ध्वनि हो गई। लेकिन यदि आपको यदि मैं कुछ भी बोल करके बता रहा हूँ या कुछ भी आप लोग मेरे शब्दों को सुन रहे हैं तो ये आपकी यहाँ पर कैसी ध्वनि हो गई? सार्थक ध्वनि हो गई। या मान लीजिए जैसे कोई वस्तु नीचे गिर जाती है तो उसके गिरने से जो आवाज़ उत्पन्न हो जाती है, वो जो ध्वनि उत्पन्न होती है तो वह आपकी ध्वनि कैसी होती है? निरर्थक, क्योंकि इस ध्वनि का कोई मतलब नहीं निकलता है। तो याद रखिएगा कि मौखिक भाषा क्या होती है। मौखिक भाषा का मतलब क्या है कि भाषा का वह रूप जिसका कोई निश्चित चिन्ह नहीं होता है, इसी को हम लोग यहाँ पर क्या कहते हैं? ध्वनि भी कहते हैं। ध्वनि आपकी सार्थक और निरर्थक दोनों प्रकार की होती है। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब यहाँ से एक आपका प्रश्न आता है, यहाँ से भैया एक आपका प्रश्न आता है और प्रश्न ये आता है कि भाषा की सबसे लघुत्तम इकाई, भाषा की सबसे लघुत्तम इकाई या भाषा की सबसे छोटी इकाई, भाषा की सबसे छोटी इकाई। यदि इस तरीके से आपका प्रश्न आता आता है कि भाषा की सबसे छोटी इकाई या भाषा की सबसे लघुत्तम इकाई, ध्यान रखिएगा कि भाषा की सबसे छोटी इकाई या भाषा की सबसे लघुत्तम इकाई क्या होती है। तो यदि आपका ये सवाल आता है तो इसके जवाब में आपको लिख देना है ध्वनि। इसके जवाब में आपको क्या लिख देना है? ध्वनि या वर्ण, दोनों शब्द हो सकते हैं। यदि आपको ध्वनि दिया जाए तो ध्वनि नहीं, आपको वहाँ पर क्या आ जाएगा? वर्ण। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई आपकी क्या होती है भैया? ध्वनि अथवा वर्ण। इतनी बातें आपको याद हो गई। अब देखिए समझिए, लिखित भाषा बिल्कुल सिंपल है, इसी का यहाँ पर उल्टा हो जाएगा कि जैसे मौखिक भाषा में था क्या कि इसका कोई निश्चित चिन्ह नहीं होता है, जबकि लिखित भाषा में क्या होता है, इसका एक निश्चित चिन्ह होता है। भाषा का वह रूप जिसको व्यक्त करने के लिए एक निश्चित चिन्ह होता है, वही आपका लिखित भाषा हो जाती है। और जो भी आपके ये चिन्ह होते हैं इन्हीं को हम लोग यहाँ पर क्या कहते हैं, वर्ण कह देते हैं। भाषा का वह रूप है जिसका कोई एक निश्चित चिन्ह होता है अपनी बात को व्यक्त करने का, और इसी को यहाँ पर क्या कह देते हैं, वर्ण कह देते हैं। और वर्ण हमेशा आपके सार्थक ही होते हैं। ध्यान रखिएगा, वर्ण हमेशा आपके कैसे होते हैं? सार्थक। जैसे हमने मान लो यहाँ पर का लिख दिया, अब का का निरर्थक आपका क्या हो सकता है? नहीं होगा, क्योंकि इसका आपका निरर्थक कुछ होता ही नहीं है। इसलिए वर्ण हमेशा कैसे होते हैं? सार्थक। यदि आप लोग ऐसे करके मान लीजिए लिख दें ऐसे, तो क्या आपका ये क्या, तो क्या आपका ये का है? नहीं, नहीं होगा। जैसे मान लीजिए हम ऐसे करके लिख दें तो क्या आपका ये गा है? बिल्कुल भी नहीं होगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ऐसे नहीं लिखा जा सकता है। तो वर्ण हमेशा कैसे होते हैं? सार्थक होते हैं और ये कभी भी निरर्थक नहीं होते हैं। तो दूसरी बात आपको यहाँ पर क्या रखनी है याद, कि लिखित भाषा क्या हो गई? भाषा का वह रूप जिसका कोई ना कोई एक निश्चित चिन्ह होता है और इसी को यहाँ पर क्या कह देते हैं? वर्ण कहते हैं। और वर्ण हमेशा कैसे होते हैं? सार्थक होते हैं। ठीक है, याद हो जाएगा। और देखिए इन्हीं वर्णों वर्णों तथा अक्षरों के मेल से ही आपका जो है शब्द बनते हैं। तो यहाँ भी आपको एक प्रश्न याद रखना है कि भाषा की सबसे छोटी, भाषा की सबसे छोटी, सबसे छोटी सार्थक इकाई, याद रखिएगा, भाषा की सबसे छोटी सार्थक इकाई। जब आपका सार्थक कह दे तब आप लोगों को इसके जवाब में जो लिखना है, तो इसके जवाब में फिर आपको भैया यहाँ पर क्या लिख देना है? शब्द लिख देना है। इसके जवाब में आप लोगों को जो है शब्द लिख देना है। तो आपको मेरे ख्याल से दोनों प्रश्न समझ, समझ में आगे होंगे कि भाषा के सबसे छोटी इकाई, सबसे पहले ध्वनि या वर्ण, या भाषा के सबसे छोटी सार्थक इकाई, तो आपका क्या कहलाता है? वाक्य कहलाता है। और इसी में यदि हम एक प्रश्न और यहाँ पर ऐड कर दें कि भाषा की सबसे बड़ी इकाई, भाषा की सबसे बड़ी इकाई, तो भैया याद रखिएगा कि भाषा की सबसे बड़ी इकाई क्या होती है? क्या कोई बताएगा मुझे? भाषा की सबसे बड़ी इकाई क्या होती है, क्या कोई मुझे बताएगा? तो देखिए भाषा की सबसे बड़ी इकाई भैया आपकी क्या होती है? तो ये हो जाती है आपकी वाक्य। देखिए बेटा यहाँ से आपके प्रश्न आते हैं, ध्यान रखिएगा, यहाँ से आपके प्रश्न आते जरूर ही हैं और ज़्यादातर आपके इसी प्रकार के दो तीन प्रश्न ये आ जाते हैं। तो देखिए जब पूछे कि भाषा के सबसे छोटी इकाई या भाषा के सबसे लघुत्तम इकाई, तब आपको ध्वनि या वर्ण बताना है। यदि पूछे कि भाषा के सबसे छोटी सार्थक इकाई कह दे, तब आप लोगों को वहां पर क्या कर देना है? शब्द बताना है। ये क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि ध्वनि आपके निरर्थक होती है। ठीक है, यदि वर्ण करें तो वर्ण तो आपका ठीक है, लेकिन चूंकि ध्वनि भी सबसे छोटी होती है, लेकिन ये आपकी ध्वनि निरर्थक भी हो सकती है, इसलिए सबसे छोटी सार्थक इकाई आपका ध्वनि नहीं होगी। हाँ, और इसके बाद देखिए भाषा की सबसे छोटी सार्थक इकाई तो आपका शब्द हो जाएगा, और भाषा की सबसे बड़ी इकाई यहाँ पर क्या हो जाएगा, वाक्य हो जाएगा। इतनी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अब समझ लेते हैं सांकेतिक भाषा क्या होती है। तो बिल्कुल आसान सी बात है कि जब अपने विचारों को व्यक्त करने के लिए हम न तो ध्वनियों को यूज करते हैं और न ही तो यहाँ पर वर्णों का प्रयोग करते हैं, तो और जब किसी अन्य माध्यम से कहते हैं तो वह वहाँ पर आपका सांकेतिक भाषा हो जाती है। कि जब अपने विचारों को व्यक्त करने के लिए हम लोग ध्वनि तथा वर्णों में से किसी का भी प्रयोग नहीं करते तो वहाँ पर जो फिर व्यक्त करने का माध्यम होता है तो आपका क्या होता है, सांकेतिक माध्यम हो जाता है। जैसे कि मान लीजिए आपने किसी को ऐसे करके कह दिया, इसका मतलब क्या हो सकता है, इसके आपके अल-, अलग-अलग जगह पर अलग-अलग मतलब निकाले जा सकते हैं। ठीक है, मान लीजिए कैसे जैसे कोई आपका जा रहा हो तो ठीक क्या हुआ, टाटा बाय बाय, इस तरीके से। यदि हमने जैसे किसी को देख करके किया तो इसका मतलब हो गया फिर जो जैसे होता है नमस्ते जय राम जी वाला, तो इस तरीके से मतलब आपके निकल आते हैं। तो ये सांकेतिक भाषा इसलिए भाषा के रूप में काउंट नहीं किया जाता है, केवल आपको दो स्पेशली याद रखनी है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को सारी बातें याद हो गई होंगी। एक बार पूरे देख लीजिए, यहाँ पर रिकैप कर लेते हैं कि भाषा के रूप, तो भाषा का रूप क्या होता है, तो रूप हमेशा आपका स्थायी होता है, रूप कभी भी बदलता नहीं है। इसके आपको स्पेशली दो रूप ही समझने, बाकी होते आपके तीन हैं। मौखिक भाषा, मौखिक भाषा क्या होता है, जिसका कोई अपना निश्चित चिन्ह नहीं होता है, इसी को ध्वनि कहते हैं। ध्वनि सार्थक और आपके निरर्थक दोनों प्रकार की होती है। लिखित भाषा जिसका कोई अपना निश्चित चिन्ह होता है, इसी को वर्ण भी कहते हैं। वर्ण हमेशा कैसे होते हैं, सार्थक होते हैं। अब यहाँ पर समझना है सांकेतिक भाषा में जैसे यदि आपको कभी बताना पड़े तो जब अपने विचारों को व्यक्त कर करने के लिए ध्वनि या वर्णों में से किसी का भी प्रयोग नहीं, नहीं करते हैं तो वहाँ पर आपकी सांकेतिक भाषा का प्रयोग किया जाता है। यहाँ से आपको तीन सवाल कि भाषा के सबसे छोटी इकाई क्या होती है, तो आपका ध्वनि या वर्ण होती है। भाषा के सबसे छोटी सार्थक इकाई क्या होती है, तो जब सार्थक कह दे तब आपको वहाँ पर शब्द हो जाएगा। और भाषा की सबसे बड़ी इकाई तो मित्रों यहाँ पर आपका वाक्य हो जाएगा। I hope कि आप लोगों को सारी बातें समझ में आ गई होंगी। आइए बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर। देखिए दो चीज़ें समझ लीजिए, एक आपका होता है अक्षर और एक आपका है वर्ण। देखिए लिखने में तो हम लोग दोनों को एक जैसा लिखते हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा इनमें अंतर होता है। अक्षर क्या होते हैं और आपका वर्ण क्या होते हैं। तो देखिए अक्षर का मतलब होता, अक्षर जो आपका बना है इस तरीके से आ धन क्षर, समझे, आ धन क्षर। आ का मतलब होता आपका नहीं, और क्षर का मतलब होता है क्षरण होना या आपका समाप्त होना या टूटना या आपका टूटना।
तो आ का मतलब नहीं और क्षर का मतलब होता है टूटना या आपका समाप्त होना या आपका क्षरण होना। तो देखिए जो ना टूटे, जो ना टूटे उसी को जो है क्या कहते हैं, अक्षर कहते हैं। ध्यान रखिए, जो टूटे ना, जो उसके आगे जिसको जो ना तोड़ा जा सके वही आपका अक्षर होता है। जैसे कि हमने यहाँ पर लिख दिया का। अब देखिए इसको अभी आपका क्या है, इसको अभी जो तोड़ा जा सकता है किसमें किसमें, अभी आपका टूटेगा आधा का प्लस छोटा आ, इसमें से टूट जाएगा, ठीक है ना। अभी आपका ये का है ना, तो ये का प्लस आ इसमें से टूट जाएगा। लेकिन अब हम चाहें कि हम इनको जरा किसी में देखिए तोड़ के देखें, तो क्या आपका भी किसी में से टूटेगा? नहीं टूटेगा। तो अब बताइए इसमें से अक्षर कौन से होंगे? तो जिसको और भी ज़्यादा टुकड़ों में ना बांटा जा सके या जिसको तोड़ा ना जा सके वही आपके अक्षर होते हैं। तो ये का और आ ये आपके अक्षर हैं, लेकिन ये जो आपका लिखा का, इसी का नाम आपका क्या हो जाएगा मित्रों, इसका नाम आपका हो जाएगा वर्ण। जैसे हम कह दें मान लीजिए कि ये ये तो ये अभी यहाँ पर आपका वर्ण है। देखिए वर्ण आपके दो प्रकार के होते हैं, मैं आपको समझाऊंगा। पहले यहाँ पर समझ लीजिए कि ये आपका क्या है, ये ये आपका यहाँ पर वर्ण है, क्योंकि यहाँ पर आपके दो ई हैं और दो ई में एक आपके ये लघु और एक आपके ये लघु, इन दोनों के मिलने से यहाँ पर आपके ये दीर्घ ई बनी हुई है। तो ये यहाँ पर आपका अक्षर हो जाएगा, ये भी आपका अक्षर हो जाएगा और ये यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, वर्ण हो जाएगा। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा अक्षर क्या होते हैं। अक्षर का मतलब है कि जिसको और भी ज़्यादा ना तोड़ा जा सके वो आपके अक्षर होते हैं, जबकि वर्णों को और भी ज़्यादा तोड़ा जा सकता है। तो जैसे छोटा आ अक्षर हो गया, आधा का आपका अक्षर है, ये छोटी ई छोटी ई जो लिखे ये भी आपके क्या है, ये अक्षर हैं। इस प्रकार के जितने भी आपके आधे आधे वर्ण होते हैं ना, वो सभी आपके क्या होते हैं, अक्षर होते हैं। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। आइए अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ। अब बात करते हैं भैया कि आपके वर्ण कितने प्रकार के होते हैं। क्या बात करनी है हमको? हमको बात करनी है कि आपके वर्ण कितने प्रकार के होते हैं। बिल्कुल सी सिंपल भाषा में समझिए, वर्ण वर्ण आपको समझना है कि वर्ण आपके कितने प्रकार के होते हैं। तो इसको याद रखिए कि वर्ण आपके दोस्तों दो प्रकार के होते हैं। एक तो आपके स्वर होते हैं, दूसरा आपको यहाँ पर क्या होता है, व्यंजन होते हैं। एक आपका स्वर और दूसरा आपका व्यंजन। तो वर्ण आपके दो प्रकार के होते हैं, इस बात को ध्यान में रखिएगा। कौन कौन से होते हैं, स्वर और व्यंजन। अब समझिए कि स्वर किसे कहते हैं, आपको पता होगा, बिल्कुल सिंपल है कि वे वर्ण जो बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता से बोले जाते हैं आपके क्या कहलाएंगे, स्वर कहलाएंगे। अर्थात स्वर को बोलने के लिए हमको किसी दूसरे वर्ण की आवश्यकता नहीं होती है, बल्कि या जिन वर्णों का उच्चारण स्वतंत्रता पूर्वक किया जाए, जिन वर्णों का उच्चारण स्वतंत्रता पूर्वक किया जाए वही वर्ण आपके क्या कहलाएंगे भैया? स्वर कहलाएंगे। याद रखिएगा, प्लस इसको लिख भी लीजिएगा कि वर्ण क्या होते हैं। आपके वर्ण में से आप यहाँ पर आपको वर्ण कितने प्रकार के होते हैं, तो आपके दो प्रकार के, एक स्वर होता है, स्वर किसको कहते हैं, तो ऐसे वर्ण जिनका उच्चारण स्वतंत्रता पूर्वक किया जाता है या जो बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता से बोले जाते हैं आपके क्या कहलाते हैं? स्वर कहलाते हैं। इसके बाद समझ लीजिएगा थोड़ा सा पर व्यंजन के बारे में भी कि आपका व्यंजन क्या होते हैं। तो ऐसे वर्ण जिनका उच्चारण स्वतंत्रता पूर्वक नहीं किया जाता है या जो स्वर की सहायता से बोले जाते हैं वो आपके क्या कहलाते हैं? व्यंजन कहलाते हैं। आप लोग इस बात को भी लिख लीजिएगा। आप समझ लीजिए कि स्वर के बारे में समझ लीजिए, स्वरों की संख्या कितनी होती है, स्वरों की संख्या कितनी होती है। तो देखिए यहाँ पर बड़ा कंफ्यूजन होता है स्वरों की संख्या में, ठीक है ना, बड़ा कंफ्यूजन है। यदि हम लोग इसको पहले लिख लें, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ पहले आपको कि स्वर आपके कितने होते हैं। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, ये, ठीक है मित्रों, ये जो लिखा अ आ इ ई उ ऊ ऋषि ए ऐ ओ औ, ठीक है ना, ये आपके पूरे क्या लिखे हैं, ये पूरे आपके स्वर दिए गए हैं। अब जरा इनको काउंट कर, कर लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। तो ध्यान में रखना है कि हिंदी में, ध्यान रख रखना है कि हिंदी में स्वरों की संख्या दोस्तों कितनी होती है, ग्यारह। हिंदी में स्वरों की संख्या आपकी कितनी होती है, तो हिंदी में स्वरों की संख्या आपकी ग्यारह होती है, क्योंकि आपके अंक और आहा जो यहाँ पर होता है ना, ये अनुस्वार और आपका विसर्ग, ये आपके स्वर की कैटेगरी में काउंट नहीं किए जाते हैं। तो किसमें, हिंदी में। जब आपका पूछे कि हिंदी भाषा में, कि हिंदी भाषा में स्वर कितने होते हैं, तो आपको हमेशा ग्यारह ही बताने हैं। अब ये समझ में आ गई बात, तभी मैं आपको इसका प्रश्न भी लिखाऊंगा कि आपके किस तरीके से कंफ्यूज करता है, परेशान नहीं होइएगा। अब समझ लीजिए कि स्वर तो हो गया, अब स्वर की मात्राएं कितनी होती हैं, स्वर की जो है मात्राएं कितनी होती हैं ये समझ लीजिए। तो बताइए जरा, मात्राएं आपकी कितनी होती हैं भैया? मात्राएं आपकी कितनी होती हैं? तो देखिए इसकी कोई मात्रा नहीं होती है, है ना। इसकी जो आपका ह्रस्व आ होता है या आपका लघु आ होता है, इसकी आपकी कोई मात्रा नहीं होती है। बाकी देखिए इसकी ये मात्रा होती है, है ना, इसकी ऐसे करके, इसकी ऐसे करके, इसकी ऐसे मात्रा होती है, इसकी ऐसे होती है, इसकी ये मात्रा लगाई जाती है ऋषि वाली, जैसे आप लोग कृष्णा सुना होगा, इसकी ये मात्रा होती है और इसकी आपकी ये मात्रा, इसकी आपकी ये मात्रा होती है, इसकी आपकी जे मात्रा होती है। अब गिन लीजिए कि देखिए छोटे आ की कोई मात्रा नहीं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस। तो भैया मात्राओं की कुल संख्या कितनी हो गई? तो मात्राओं की कुल संख्या आपकी कितनी होती है? दस। तो पहली बात आप लोग देखिए यहाँ पर इन चीज़ों को समझ लीजिए कि आपके हिंदी में स्वरों की संख्या कितनी होती है। तो हिंदी में स्वरों की संख्या आपकी ग्यारह होती है। यदि पूछा जाए कि हिंदी में मात्राएं कितनी होती है, तो दोस्तों मात्राओं की संख्या आपकी केवल कितनी होगी? मात्र दस होगी, क्योंकि यहाँ पर इस छोटे आ की कोई भी मात्रा नहीं होती है। अब यहाँ से आपको एक बात और भी समझ लेनी है, उसको भी पहले समझ लीजिएगा। देखिए एक प्रश्न है जो कि कभी-कभी आपका पूछ लेता है कि जैसे मान लीजिए आपका ये एक वर्ण है, मैंने लिख दिया वर्ण, ठीक है ना। अब समझना है, हम इसको समझ लेते हैं पहले। ये जो आपका वर्ण है, ठीक है, इस वर्ण के, ये जो आपका वर्ण लिखा है, कोई भी हो वर्ण हो, वर्ण के दाएं तरफ से, वर्ण के दाएं तरफ से कौन कितनी मात्राओं को लगाया जाता है, वर्ण के दाईं ओर से कितनी मात्राओं को लगाया जाता है। तो देखिए जब हम लोग इसके दाईं तरफ से तो आपको वर्ण का दाएं हिस्सा ये वाला होगा, ठीक है, जिस तरफ मेरा ये राइट हैंड है इस तरफ का हिस्सा इसका कैसा होगा, दायां वाला होगा। तो देखिए वर्ण के दाईं ओर से कितनी मात्राओं को लगाया जाता है, तो एक तो आपकी ये मात्रा लग गई है ना, एक आपकी ये मात्रा लग गई, एक आपके यहाँ पर जो ये मात्रा लग गई और एक आपके जो यहाँ पर ये वाली मात्रा लग गई। ये सभी मात्राएं आपकी कैसी हैं, वर्ण के दाईं ओर से, वर्ण के दाईं ओर से लगने वाली क्या है, ये मात्राएं हैं। दाईं ओर से लगने वाली मात्राएं ये आपकी हैं। तो ये, तो भैया ये कितनी है, तो वर्ण के दाईं ओर से लगने वाली मात्राओं की संख्या कितनी हो जाएगी, लगने वाली मात्राएं, वर्ण के दाईं ओर से लगने वाली मात्राओं की संख्या भैया कितनी हो जाएंगी? आपकी चार। इन चारों का नाम आप लोग लिख सकते हैं। एक तो ये जैसे लिखा है बड़ा आ, है ना, इसके बाद आपकी ये जो बड़ी ई होती है, उसके बाद ये ओ की मात्रा और आपकी औ की मात्रा, ये हमेशा वर्ण के दाईं ओर से लगती है। दूसरी बात आपको समझना है कि वर्ण के बाईं ओर से लगने वाली मात्रा, क्या समझना है? वर्ण के बाईं ओर से लगने वाली मात्रा। तो देखिए केवल इसमें एक ही मात्रा है जो वर्ण के बाईं ओर से लगती है, वो है केवल छोटी ई, है ना, केवल आपका छोटी ई। तो इसमें ये रखना है कि वर्ण के बाईं ओर से लगने वाली मात्राएं, बाईं ओर से लगने वाली लगने वाली मात्राएं, तो ये कितनी होती हैं केवल? ये केवल आपकी होती है मात्र एक, ध्यान रखिएगा। इसके बाद देखिए आपको समझना है कि वर्ण के आपका दाएं होगा, वर्ण के आपका बाएं हो गया। अब समझना है कि आपका वर्ण के ऊपर से, वर्ण के ऊपर से लगने वाली कितनी मात्राएं होती हैं। तो देखिए वर्ण के ऊपर से केवल आपकी जो है दो मात्राएं लगती हैं, एक तो यहाँ पर ये और एक तो आपका हो गई है ये, ठीक है ना, ए और आई, ये दोनों मात्राएं आपके वर्ण के ऊपर से लगती हैं। तो देखिए वर्ण के ऊपर, वर्ण के ऊपर से लगने वाली मात्राएं, लगने वाली मात्राएं तो कितनी हो जाएंगी दोस्तों? दो हो जाएंगी, सॉरी यहाँ पर आपका कितनी हो जाएंगी, ये जो है दो हो जाएंगी। अब इसी प्रकार से समझिए कि वर्ण के नीचे से कौन-कौन सी मात्राएं लगती हैं। तो हम लोग एग्जाम्पल से पहले यहाँ पर देख के समझ लेंगे। एक तो ये हो जाएगी वर्ण के नीचे से, एक आपके ये हो जाएगी वर्ण के नीचे से, और आपने कृष्णा दे देखा होगा तो ऋषि की मात्रा भी आपका वर्ण के नीचे से ही लगती है, अर्थात वर्ण के नीचे, नीचे से लगने वाली मात्राओं की संख्या आपकी कितनी हो जाएंगी? तीन हो जाएगी। अब जरा समझ लीजिए कि आपकी पूरी दसों मात्रा हो गई कि ना हो गई। तो देखिए यहाँ पर चार मात्रा आपके दाईं ओर से लगती हैं, एक मात्रा आपके बाईं ओर से लगती है, दो मात्रा आपके वर्ण के ऊपर से लगती हैं और तीन मात्रा आपका वर्ण के नीचे से लगती हैं। तो चार एक पाँच, पाँच दो सात, सात तीन दस। क्लियर? इतनी बात मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गई होगी। एक बार फिर से समझ लीजिएगा कि वर्ण आपके कितने प्रकार के होते हैं। भैया दो प्रकार के, स्वर और व्यंजन। स्वर क्या होते हैं? जिनका उच्चारण स्वतंत्रता पूर्वक किया जाता स्वर होते हैं, या जो बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता से बोले जाते हैं वह आपके स्वर होते हैं। व्यंजन क्या होता है कि जिनका उच्चारण किसी स्वर की सहायता से किया जाए तो वह आपके व्यंजन होते हैं। अब बात होगी कि यहाँ पर आपके स्वर कितने होते हैं, तो याद रखिए कि हिंदी में स्वर की संख्या केवल आपकी कितनी होती है? ग्यारह होती है। यहाँ पर आपको ग्यारह का नाम लिखा दिए गए। फिर हिंदी में आपकी कुल कितनी मात्राएं होती है, तो दोस्तों मात्राओं की संख्या कुल आपकी कितनी होती है? दस होती हैं। अब इसके बाद में आपको ये भी रखना है याद कि कितनी मात्राएं दाईं ओर से लगती हैं, तो आपकी कितनी मात्राएं, तो केवल चार मात्राएं। वो भी मैंने आपको देखिए यहाँ पर भी समझा दिया कौन कौन सी हैं ये चार मात्राएं, एक दो तीन और चार मात्रा आपकी दाईं ओर से लगती है। ये मैंने एग्जाम्पल के रूप में से बताया कि का के दाहिने तरफ देखिए कौन कौन सी मात्रा शुरू होती है, तो आपकी चार मात्राएं। कितनी मात्राएं आपके वर्ण के बाईं ओर से लगती हैं, तो, तो आपके यहाँ पर मात्र केवल एक मात्रा लगती है। कितनी मात्राएं आपके वर्ण के ऊपर से लगती हैं, तो आपकी मात्र दो मात्राएं लगती हैं। अब कितनी मात्रा आपके वर्ण के नीचे लगती हैं, तो आपकी मात्र तीन मात्राएं लगती हैं। इस प्रकार से आपको बातें पूरी समझ में आ गई होंगी। और दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। और साथ ही साथ यदि आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और एक बात और कि आपसे मैंने कहा है कि आप लोगों को अपभ्रंश वाला वीडियो प्लस उसमें जिसमें अपभ्रंश के रूप प्लस उससे जो आपके विकसित होने वाली भाषाएं और आपके हिंदी की उपभाषा तथा हिंदी की बोलियां जिसमें दिया गया है, आप लोग उसको ज़रूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि वहाँ से प्रश्न ज़रूर आते हैं और सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट करने वाला आपका टॉपिक होता है वो शुरुआत का। और मैं उम्मीद करता हूँ कि यदि आप लोग उसको देखेंगे तो आपको एक भी बात ऐसी नहीं होगी जो आपको याद ना हो। मैं तो याद कराने की ही गारंटी लेता हूँ। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।